हेलो गाइस, एक बार मैं रोहित फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल Jupiter Classes में। तो guys complete course for panchayat account assistant की सीरीज में आज हम पहुंच चुके हैं लेक्चर नंबर अपने थ्री पे गाइस, और थर्टी मार्क्स का जो हमारा पोर्शन रहने वाला है general knowledge special reference to Jammu and Kashmir. तो आज हम history of jammu and kashmir पढ़ने वाले हैं गाइस। ये लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे दो बातें करना चाहता हूँ, वो आप सुनिएगा। अगर आप चाहते हैं कि मैं history of jammu and kashmir को थ्री पार्ट्स में डिवाइड करूं, यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री, ठीक है गाइज, अगर आप ये चाहते हैं तो आप मुझे COMMENT BOX में बता दीजिए, तो मैं इन तीन ही, तीन ही पार्ट्स पे आपके साथ वीडियो लेकर आऊँगा। और गाइज एक चीज़ मैं और बताना चाहता हूँ कि जो क्वेश्चन मैं यहाँ पे गाइज पूछता हूँ तो आपके, आपका रिस्पांस मुझे नहीं मिल रहा है, आप, आपका रिस्पांस मैं चाहता हूँ। जो क्वेश्चन मैं यहाँ पे आपको वीडियो के एंड में पूछता हूँ तो गाइज प्लीज़ प्लीज़ आप उनका आंसर जो है अच्छे से देखिएगा, अच्छे से उनको, उनको ढूंढने की कोशिश कीजिएगा गाइज। और इसकी पीडीएफ जो होती है लेक्चर अपलोड होने के एक घंटे के बाद ही आपको प्रोवाइड की जाती है हमारे TELEGRAM CHANNEL पे, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे र-, दे रखा है गाइज। और हमारा टेलीग्राम जो ग्रुप है जिसमें हम डिस्कशन करते हैं उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, आप वहां से उसको ज्वाइन कर सकते हैं गाइज। तो टाइम, टाइम अपना वेस्ट ना करते हुए हम आज का लेक्चर गाइज स्टार्ट करते हैं। देखिए गाइज ये रहती है हमारी डेली की रूटीन, हम ऐसे डिस्कस क्वेश्चन करते हैं। सबसे पहले हम कोटेशन डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम प्रीवियस डे के जो आंसर्स जो मैंने कल क्वेश्चन प्रोवाइड किए होते हैं उनके आंसर्स मैं आपको यहाँ पे आज प्रोवाइड कर देता हूँ। जो आज का हमारा लेसन रहने वाला होता है उसको डिस्कस करते हैं। उसके बाद वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ क्वेश्चन प्रोवाइड करता हूँ गाइज, प्लीज उन क्वेश्चन को आंसर आप दिया कीजिएगा, अच्छा लगता है जब आपका रिस्पॉन्स आता है तो। तो गाइज ये है हमारी आज की कोटेशन, से स्टार्ट करते हैं कि don't give up, the beginning is always the hardest. आपको सबको पता है कि जब भी हम किसी चीज़ की शुरुआत करते हैं तो हमें वो चीज़, एक तो हमें वो चीज़ लगती है नई, इसमें क्या होता है कोई चीज़ नई लगती है, किसी का इंटरेस्ट नहीं होता है, इंटरेस्ट हो भी तो कोई चीज़ स्टार्टिंग करने में हमेशा ही हार्ड लगती है। अगर आप किसी सब्जेक्ट के बारे में पढ़ो जो आपने नहीं पढ़ा है, ठीक है, पहले उसको पढ़ो तो पहले पहले तो आपको मुश्किल लगेगा गाइस, ज़रूर लगेगा, लेकिन क्या करना है, you don't have to give up, आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है, आपको उसको उस चीज़ के साथ ही जुड़े रहना है। तो क्या होगा, उस चीज़ का कंटिन्यूसली जुड़े रहेंगे तो गाइज क्या होगा, आने वाले दिनों में आपकी अकम्प्लिशमेंट को, आपकी सक्सेस को, आपकी कामयाबी को कोई भी नहीं रोक सकता है गाइज। तो आओ लेसन स्टार्ट करते हैं। तो गाइज ये कुछ आंसर्स हैं जो मैंने कल आपको क्वेश्चन पूछे थे, उनके आंसर्स हैं, आप इसको डाउनलोड कर सकते हो पीडीएफ को और इन आंसर्स को देख सकते हो गाइज। तो guys history of jammu and kashmir जो है उसको जानने से पहले हमें कुछ ट्रीटीज के बारे में जानना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो गाइज इन ट्रीटीज के बारे में जानिएगा, एग्जाम में पूछी जाती हैं, I hope कि आपको भी पूछी जाए।
पहली ट्रीटी है गाइस अमृतसर ट्रीटी 1846 में ये ट्रीटी हुई थी, संधि हुई थी। ट्रीटी ऑफ अमृतसर जो है 16 मार्च 1846, गाइस ये डेट याद रखिएगा, 1846 को ये ट्रीटी साइन की गई थी। किस किस के बीच में साइन की गई थी? gulab singh और ब्रिटिश इंडिया के बीच में। देखिए गाइस आपको क्या करना, आपको क्या पूछा जाता है, आपको ये चीज यहाँ पे पूछी जाती है कि ये ट्रीटी जो है कब हुई, एक तो डेट पूछी जाती है, दूसरा आपको पूछा जाता है कि ये किस किस के बीच में हुई थी, वो दो पार्टीज कौन थे जिस जिसके बीच में ये हुई थी। तो अमृतसर की ट्रीटी जो है ये हुई थी gulab singh और जो ब्रिटिश इंडिया थे उनके बीच में ये ट्रीटी हुई थी। तो इस ट्रीटी के अंदर क्या हुआ था कि gulab singh ने जो है 75 लाख जो है वो ब्रिटिश इंडिया को दिए थे, जिससे उन्होंने जम्मू एंड कश्मीर को खरीदा था और पहले सिखों के राजा कश्मीर के बने थे। ठीक है गाइस, ये 75 लाख क्या थे, ठीक है, अभी आगे जानने की कोशिश करते हैं, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। उसके बाद होता है हमारा इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेशन। तो ये क्या है इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन? सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे असेशन के बारे में थोड़ा सा बता दूं। तो असेशन क्या होता है गाइस, जब एक जो डोमिनियन होता है, जो डोमिनियन होता है उसके साथ अगर कोई प्रोविंस या कोई स्टेट जुड़ जाए उसे कहते हैं असेशन। तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन क्या एक लीगल डॉक्यूमेंट है जो महाराजा hari singh ने एग्जीक्यूट किया, जो जम्मू एंड कश्मीर की princely state, Jammu and Kashmir state जो है प्रिंसली स्टेट थी। यहाँ पे प्रिंसली स्टेट क्या होती है, जहाँ पे राजा और महाराजाओं का क्या होता है, राज होता है। तो इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन क्या हुआ कि जो जम-, जम्मू एंड कश्मीर जो है इंडिया के, इंडिया के साथ कब जुड़ गया, 26 अक्टूबर 1947, गाइस डेट को याद रखिएगा। तो जब इस डॉक्यूमेंट को एग्जीक्यूट किया गया तो महाराजा hari singh जो है वो एक्सी मतलब कि क्या हो गए, जो डोमिनियन जो है इंडिया का उसके साथ एक्सीड करने के लिए एग्री हो जाते हैं। तो इसमें साइनेटरी कौन होते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया कि आपको क्या-क्या याद रखना होता है कि दो, जो दो पार्टी थी वो किस किस के बीच में ये साइन हुआ था, hari singh और लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है गाइस, याद रखिएगा लॉर्ड माउंटबेटन कौन थे, लॉर्ड माउंटबेटन जो है उस वक्त के हमारे गवर्नर जनरल थे। ठीक है, क्योंकि जब हमारा इंडिया और पाकिस्तान, जब इंडिया को दो हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया था, इंडिया और पाकिस्तान जब इसका बनाया गया था, तो लॉर्ड माउंटबेटन को उस वक्त first governor general of India बनाया गया था। फ्री इंडिया का फर्स्ट गवर्नर जनरल कौन था, लॉर्ड माउंटबेटन गाइस, ये भी याद रखिएगा। तो गाइस फिर हम चलते हैं दिल्ली एग्रीमेंट ऑफ 1952। अब दिल्ली एग्रीमेंट क्या था, 1952 में हुआ था, देखते हैं क्या है ये। जब जम्मू एंड कश्मीर की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए, उसके बाद क्या होता हो जाता है, ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि अब उनको इंडियन गवर्नमेंट की कंकरेंस चाहिए। ठीक है, तो जो उसमें क्या होंगे, इंडिया गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव होंगे, तो वहाँ से क्या हो जाता है, जिसमें गो-, अ, इंडियन गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव होते हैं तो वहाँ पे एक एग्रीमेंट होता है। ठीक है, इस एग्रीमेंट को बाद में क्या कहा जाता है, दिल्ली एग्रीमेंट ऑफ 1952। गाइस इसमें क्या होता है, देखो जब जम्मू एंड कश्मीर के कॉन्स्टिट्यूएंटली जो है, ठीक है, कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लेती है, तो उस वक्त क्या हो जाता है, ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि वो उसमें किसकी हेल्प ले, इंडियन गवर्नमेंट की हेल्प ले। तो फिर बीच में क्या हो जाती है, एक संधि होती है, एक एग्रीमेंट होता है, किस किस के बीच में ये एग्रीमेंट होता है गाइज, इंडियन गवर्नमेंट के बीच में और जम्मू एंड कश्मीर के बीच में, ठीक है गाइज। ये दो पार्टीज थी यहाँ पे, इनके बीच में ये एग्रीमेंट होता है। तो 1952 में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे वो आप मुझे COMMENT BOX में बताएंगे। और दूसरा क्वेश्चन कि first prime minister of India कौन थे, वो भी आप मुझे COMMENT BOX में बताएंगे गाइज। तो गाइज इसी सीरीज में हमारी एक ट्रीटी और भी है, ट्रीटी ऑफ लाहौर, इसको भी जानने की कोशिश करते हैं। जो लाहौर ट्रीटी थी ये 9 मार्च 1846 को होती है। ये एक पीस ट्रीटी थी, ठीक है, किस किस के बीच में, देखो इससे क्या होता है, जब फर्स्ट एंग्लो सिख वार होता है 1946 में, सॉरी 1846 में जब फर्स्ट एंग्लो सिख वार होता है उस वक्त क्या होता है कि उनके बीच में एक ट्रीटी की जाती है, ठीक है, तो उस ट्रीटी का नाम होता है लाहौर ट्रीटी, ठीक है। तो ये किस किस के बीच में होती है, ईस्ट इंडिया कंपनी और महाराजा दलीप सिंह बहादुर के बीच में ये ट्रीटी होती है। इस ट्रीटी में क्या होता है कि दोनों पार्टीज ब्रिटिश और सिख जो होती हैं agree to not shelter each others enemy, यानी कि वो इस बात पे मुतमईन हो जाते हैं कि वो एक दूसरे के एनिमी को क्या करेंगे, shelter, agree to not shelter each other enemies and not interfere each other affair, यानी कि वो एक दूसरे के दुश्मन को बिल्कुल भी कुछ नहीं करेंगे, ठीक है, और एक दूसरे का जो अफेयर है, जो काम काज है, उसमें भी बिल्कुल कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी। तो गाइस उस ट्रीटी को कहते हैं ट्रीटी ऑफ लाहौर। देखो मैं आपको कहता हूं कि जब फर्स्ट एंग्लो सिख वार होता है गाइस, शुरुआत यहीं से होती है हमारे जम्मू एंड कश्मीर की। कैसे, मैं आपको बताता हूं, सुनिएगा। जब क्या होता है, फर्स्ट एंग्लो सिख वार होता है, उस वक्त जो सिख होते हैं और जो ब्रिटिश इंडिया होते हैं इनके बीच में एक ऐसी वार होती है। तो इसके बाद जो ब्रिटिश होते हैं वो जीत जाते हैं। ब्रिटिश के जीतने के बाद क्या होता है कि अब वो सिख्स को बोलते हैं कि हमें वार इंडेमनिटी दो, ठीक है, अगर आपने हमारे साथ वार किया है तो देखो अंग्रेजों को क्या था कि वो पहले इंसान को इतना कमज़ोर कर देते थे, फिर बाद में उसे कहते थे कि भाई अब तू हमें दे दे, तू तूने हमारे साथ ये सब किया है, अब तो आपको देना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, क्योंकि वो पहले एक स्टेट को इतना वीक कर देते थे, अब उसके पास वो दूसरा चारा ही नहीं होता था कि वो उनकी बात ना माने। तो वैसे ही सिख्स के साथ होता है, तो सिख्स को बोलते हैं कि हमें 1 करोड़ रुपया देना पड़ेगा आपको। लेकिन उस वक्त सिख जो हैं, सरदार जो होते हैं पंजाब के, वो इस हालात में नहीं होते हैं कि वो उनके जो है 1 करोड़ उनको दें, क्योंकि वो तो पहले उन्होंने एक वार की होती है, उसमें तो बेचारे उनका बुरा हाल हो जाता है, तो अब 1 करोड़ देने के काबिल नहीं होते हैं। तो फिर क्या होता है गाइस, ब्यास रिवर ब्यास एंड जो इंडस रिवर है, इसके बीच की जो टेरिटरी होती है, ये दी, ये किसको दी जाती है? ये एक्सीड कर लेते हैं कौन? ये इसको एक्सीड कर लेते हैं ब्रिटिश, ठीक है, ये ब्रिटिशर को दी जाती है। फिर ब्रिटिशर के साथ जो है महाराजा जो रंजीत, सॉरी, जो gulab singh हैं, उनकी अच्छी बनती है, तो वो क्या होते हैं, वो जम्मू के राजा होते हैं, ठीक है, जम्मू के राजा होते हैं। तो उसके बाद क्या होता है, जब वो अच्छी दोस्ती बना लेते हैं महाराजा gulab singh अंग्रेजों के साथ, तो उनको क्या होता है, उस दोस्ती के एवज में उनको दिया जाता है पचहत्तर लाख में। कितने में गाइस? पचहत्तर लाख में जो है जम्मू एंड कश्मीर को बेचा जाता है ये वाला एरिया, यानी कि जो कश्मीर वैली है, श्रीनगर वैली, जितना भी जितना, जितना भी कश्मीर है, ये सब किसको बेचा जाता है? ये सब बेचा जाता है महाराजा gulab singh को। तो ठीक है गाइस, ट्रीटी ऑफ लाहौर से ही जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूशन, सॉरी, जो हमारा ये जम्मू एंड कश्मीर है, उसकी शुरुआत होती है। तो गाइज अब हम देखते हैं थोड़ा सा डोगरा रूल के बारे में। जम्मू एंड कश्मीर जो डोगरा रूल था, डोगरा रूल जो है जम्मू में, ये एग्जैक्टली सौ साल तक रहा है, बहुत ही प्रोग्रेसिव रहा है और बहुत ही पीसफुल पीरियड रहा है जम्मू एंड कश्मीर की हिस्ट्री में। तो कुछ यहाँ पे डोगरा रूल के पीरियड्स को देखते हैं। gulab singh का क्या पीरियड रहा है, 1846 से 1856 तक रहा है। रणबीर सिंह का जो पीरियड रहा है 1856 से 1885 तक रहा है। प्रताप सिंह का जो पीरियड है 1885 से 1925 तक रहा है। फिर महाराजा hari singh का जो पीरियड है यहाँ पे 1925 से 1947 तक ये पीरियड रहा है। तो 1947 में क्या होता है, मोनार्की जो होती है उसको जम्मू एंड कश्मीर में एबॉलिश किया जाता है, जब hari singh जो होते हैं इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन कर देते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ। तो यहाँ पे एक वर्ड आया गाइज, मोनार्की। मोनार्की में क्या होता है, जहाँ पे एक राजा होता है और वही सब पे राज करता है, जहाँ पे कोई डेमोक्रेसी नहीं होती है, कोई किसी का रिप्रेजेंटेटिव नहीं होता है, वहाँ पे बस होता है तो एक मोनार्क होता है जो क्या करता है, बाकी लोगों को अपने अंडर रखता है। तो गाइस अब थोड़ा सा हम gulab singh के बारे में भी जान लेते हैं। पहले डोगरा रूलर होते हैं 1792 से 1857। ये फाउंडर होते हैं रॉयल डोगरा डायनेस्टी के। गाइस याद रखेगा, डोगरा डायनेस्टी के रॉयल फाउंडर कौन हैं? ये हैं gulab singh. और पहले महाराजा हैं किस स्टेट के, जो प्रिंसली स्टेट थी जम्मू एंड कश्मीर की, वो gulab singh हैं। और सेकंड लार्जेस्ट प्रिंसली स्टेट थी हमारे ब्रिटिश इंडिया में कौन सी गाइस? ये थी जम्मू एंड कश्मीर, जिसको किसके बाद क्रिएट किया गया था, जब सिक्स की फर्स्ट एंग्लो सिख वार में, जैसे मैंने आपको पीछे कहा, उसके बाद ट्रीटी ऑफ लाहौर होती है 1846 में। तो उसके बाद जो है ब्रिटिश इंडिया की जो सेकंड लार्ज लार्जेस्ट प्रिंसली स्टेट होती है वो बन जाती है गाइज यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर।
तो मैंने आपके साथ पीछे डिस्कस किया ट्रीटी ऑफ अमृतसर को। इसमें क्या होता है, ब्रिटिश जो होते हैं gulab singh को ये सेवनटीन सॉरी सेवेंटी फाइव लाख में, सेवेंटी फाइव लाख, अब वो उस वक्त की करेंसी क्या होती है गाइज, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा। करेंसी क्या होती है, ननकशाही। ननकशाही करेंसी क्या होती है, ननकशाही रुपीज होते हैं। जितने भी लैंड है कश्मीर में जो सिक्स के जरिए इन्होंने सीड की थी, सिक्स से सीड की थी ट्रीटी ऑफ लाहौर के दौरान, क्योंकि उनसे उन्होंने पैसे की मांग की थी, तो उस वक्त वो इस हालत में नहीं थे कि उनको वो पैसे पैसे दें, तो वो उस लैंड को सीड कर देते हैं। फिर वो लैंड किसको बेची जाती है, वो लैंड बेची जाती है ट्रीटी ऑफ अमृतसर के तहत gulab singh को। ठीक है गाइस, तो अब हम थोड़ा सा जानने की कोशिश करते हैं महाराजा hari singh के बारे में, जो लास्ट रूलिंग महाराजा होते हैं। मैंने बीच में वो दो राजा क्यों छोड़ दिए, क्योंकि उतनी उनकी इंपॉर्टेंस नहीं है। तो लास्ट रूलिंग महाराजा जो है जम्मू एंड कश्मीर के, वो होते हैं hari singh. तो जम्मू एंड कश्मीर के महाराजा hari singh ने थ्रोन पे कब आए, यानी कि इन ये तख्त पे कब हुए, तख्ते नशी कब हुए, 1925 में। तो इन्होंने क्या-क्या काम किया, देखो इन्होंने बहुत अच्छे अच्छे काम किए हैं, याद रखिएगा। सबसे पहले तो इन्होंने प्राइमरी एजुकेशन को कंपलसरी कर दिया स्टेट में। उस वक्त तो हमारी स्टेट थी, अब तो ये यूटी बन चुकी है। और यहाँ पे नए नए लॉज को इंट्रोड्यूस किया, जिससे उन्होंने क्या किया, जो चाइल्ड मैरिज थी, जब छोटे बाल विवाह जिसे कहते हैं, छोटी उम्र बच्चों की शादी कर देना, वैसे बना, वैसे कानून बनाए जो उसको प्रोहिबिट करें, ठीक है। और जो वर्शिप की जो जगह थी वो सब के लिए ओपन कर दी, यानी कि पहले क्या होता था, जो मंदिर होगा वहाँ पे सिर्फ हाई क्लास के लोग जाएंगे, अपर क्लास के लोग जाएंगे। तो आपको पता है कि चार वर्णाज में जो है ह्यूमन बॉडी को डिवाइड किया गया था। तो अब गाइज एक क्वेश्चन है यहाँ से आप, आपके साथ कि प्लीज़ मुझे आप इसका आंसर COMMENT BOX में बताएंगा कि जो इन ह्यूमन बॉडी को चार वर्णाज में डिवाइड किया गया था वो वर्णाज कौन से कौन से थे। सिर्फ आपको वर्णाज के नाम बताने हैं, चार वर्णाज कौन से कौन से थे। अगर नहीं तो कल मैं इसका आंसर आपको प्रोवाइड कर दूंगा वीडियो के स्टार्टिंग में। तो गाइज क्या है, वर्शिप की प्लेसेस जो थी वो लो कास्ट के लिए भी ओपन कर दी थी, ठीक है। सिंह का जो रीन होता है इसमें क्या होता है, जम्मू एंड कश्मीर के साथ एसेशन हो जाता है हमारा। तो जो उस वक्त जो इंडियन यूनियन जो है वो भी नई नई बनती है 1947 में, आपको पता है, क्योंकि इंडियन यूनियन 1947 में बनती है 15 अगस्त को। एक तो ये वहां से क्या बोलते हैं, इनको आज़ादी मिलती है, और साथ साथ में एक दूसरी दुख की बात होती है कि हमारे जो होते हैं दो टुकड़े हो जाते हैं, एक तो हो जाता है हमारा पाकिस्तान, दूसरा हो जाता है हमारा इंडिया, ठीक है गाइज। तो अब इसने सबसे क्या किया, इसने इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर दिया। देखो अब hari singh जो है वो तो पहले इंडिपेंड वो तो पहले इंडिपेंडेंट रहा, ठीक है। पहले तो उसने किसी को भी ज्वाइन नहीं किया, ना उसने पाकिस्तान को ज्वाइन किया, ना उसने इंडिया को ज्वाइन किया, ठीक है। जब ट्रीटी ऑफ अमृतसर हुई तो उस वक्त उसने क्या किया, सॉरी ट्रीटी ऑफ अमृतसर नहीं, जब क्या हुआ, जब इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन हुआ अक्टूबर में, उससे पहले उसने क्यों नहीं ज्वाइन किया? क्योंकि वो इंडिपेंडेंट रहा। जब उसके ऊपर इन्वेड किया गया, जब उसके ऊपर हमले कर दिए पाकिस्तान के द्वारा, तो अब उसने सोचा, महाराजा hari singh ने सोचा, क्योंकि वो एक बहुत डिप्लोमेट आदमी भी था, बहुत अच्छी उसको पॉलिटिक्स के बारे में जानकारी थी, तो उसने क्या किया, उसने सोचा कि अगर मेरे को कंटिन्यूसली पाकिस्तान से हमले हो रहे हैं, ये मुझे फोर्स कर रहे हैं कि आप मेरे साथ जुड़ जाओ, तो मैं जुड़ने, अगर मैं नहीं चाहता हूँ किसका जुड़ना, तो वो चाह, फिर उसने क्या किया, उसने इंस्ट्रूमेंट ऑफ असेशन कर दिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, उसके एवज में प्रोटेक्ट किया किसको, महाराजा hari singh की जो प्रिंसली स्टेट थी यानी कि जम्मू एंड कश्मीर को प्रोटेक्ट किया गाइस। तो ये देखिए जो मैंने आपसे कहा वो यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि जो आर्म्ड मूवमेंट थी महाराजा रूल के खिलाफ, पुंछ डिस्ट्रिक्ट जो थी जो है जम्मू की, जब उसके ट्रूप्स जो थे वो अब वो कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे उन फाइटर्स को, ठीक है, तो वहाँ से भाग के वो जम्मू आ गए। अक्टूबर 1947 में अपील किया इंडिया को उसने कि आप मेरी हेल्प करो, जैसे मैंने आपसे कहा, ठीक है। तो उसके बाद उसने एसेशन कर दिया इंडिया के साथ, ठीक है। कंट्रोवर्सी थी कि at what point at whether he not accession included sovereignty of the state, ठीक है। तो उसी के बाद क्या होता है कि जो हमें गिफ्ट मिलता है गाइस वो मिलता है आर्टिकल 370, ठीक है। तो स्पेशल जो स्टेटस दिया जाता है जम्मू एंड कश्मीर को। अब 2019 में क्या होता है, ये जो स्पेशल स्टेटस है ये भी हमसे छीन लिया जाता है और हमसे, हम पे ऐसे ऐसे कानून थोपे जाते हैं। तो अब वो आप सबको अच्छे से उसके बारे में आप वाकिफ हैं। तो गाइज अब थोड़ा सा मैं आपको इन बुक्स के बारे में बता दूं, याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट बुक्स हैं और उनके आथर्स हैं। राज तरंगिनी किसने लिखी है? पंडित कल्हाना ने। राजदर्शिनी ये लिखी है गणेश दास वदेहरा ने। गुलाबनामा लिखी है देव कृपाराम। अकबरनामा लिखी है अबुल फजल ने। आतिश चिनार लिखी है शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने। द लैंड ऑफ लामाज ये किसने लिखी है? अलेक्जेंडर कनिंघम ने। आईना अकबरी ये भी लिखी है अबुल फजल ने। अकबरनामा और आईना अकबरी अबुल फजल से आप इसको याद रख सकते हैं। जफरनामा लिखी है शरीफुद्दीन। वकायत कश्मीर लिखी है Mohammad Azim. The Lord of Hills लिखी है जी सी स्मिथ ने। तो गाइज ये थी इंपॉर्टेंट बुक्स एंड ऑथर्स जो जम्मू एंड कश्मीर की हैं। तो गाइज आज के टॉपिक को हम इतना ही रखते हैं। तो मैंने आपसे कहा है अगर आप इसके तीन पार्ट चाहते हैं, यानी कि एनिशेंट, मेडाइवल और जो मॉडर्न है, अगर इन तीन पार्ट में अलग-अलग चाहते हैं आप जम्मू एंड कश्मीर की हिस्ट्री को, तो आप मुझे COMMENT BOX में बताइए, तो मैं आपके साथ वो वीडियोस भी लेके आऊँगा। उसके क्वेश्चन जो हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मैंने 15 क्वेश्चन जो मैंने आपको पूछे हुए हैं, तो गाइस प्लीज़ इनके आंसर दिया कीजिएगा। इससे क्या होता है कि आपकी प्रैक्टिस हो जाती है और मुझे भी अच्छा लगता है कि मुझ में भी वो एनर्जी आती है कि मैं इनको अच्छे से यहाँ पे पढ़ा हूँ, ठीक है। तो चाइनीज पिलग्रिम ह्यूनसांग कश्मीर कब आए, पहला क्वेश्चन सर्च कीजिएगा। ट्रीटी ऑफ अमृतसर कौन से ईयर में साइन हुई, ये तो सबको पता है क्योंकि पढ़ाया मैंने अभी। और when did Jagmohan took over the, Jagmohan जो है governor of Jammu and Kashmir के कब बने। ट्रीटी ऑफ अमृतसर किस किस के बीच में साइन हुई। First prime minister of Jammu and Kashmir किसको बनाया गया, ये आपके सामने क्वेश्चन है। जम्मू एंड कश्मीर ने इंडिया के साथ कब सीड किया। सदर रियासत for governor and prime minister for chief minister a was abolished in, ठीक है। जो टाइटल था सदर रियासत गवर्नर के लिए और चीफ मिनिस्टर के लिए था यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर, उसको कब एबॉलिश किया गया, यानी कि पहले यहाँ पे चीफ मिनिस्टर को प्राइम मिनिस्टर बोला जाता था। कारवान अमन बस सर्विस को किस किस के बीच में लॉन्च किया गया, ठीक है। यहाँ पे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली जो है जम्मू एंड कश्मीर की कितनी सीट्स हैं, व्हाट्स द अमाउंट जो gulab singh ने ब्रिटिश को, ब्रिटिश से जब कश्मीर को खरीदा उसने उनको कितना अमाउंट पे किया, और वो एक चीज़ यहाँ पे भी वो और भी नोट कीजिएगा कि वो कौन सी करेंसी थी जो उसने उनको पे की थी। तो गाइज आज सिर्फ रखे हैं मैंने आपके लिए क्वेश्चन रखे हैं टेन, ठीक है गाइज। इन दस क्वेश्चनों के आप आंसर दीजिएगा मुझे COMMENT BOX में, तो अगर देंगे तो बहुत अच्छी बात है, इससे आपकी ही प्रैक्टिस हो जाएगी। अगर आप कोई चीज़ सर्च करते हैं तो लॉन्ग टर्म आपके लिए याद रहती है। तो गाइज ये थी हमारी वीडियो, इसको यहीं पे ख़त्म करते हैं। तो वीडियो को अगर आपको यहाँ से कुछ सीखने को मिला है गाइज, ज़रूर सीखने को मिला है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट करके फीडबैक दीजिएगा कि कैसी लगी वीडियो, और जो क्वेश्चन के आंसर हैं वो तो आपको देने ही पड़ेंगे। शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि वो भी इसको एंजॉय कर सके। चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो बेल आइकन दबाना ना भूलें गाइस। जैसे ही कोई नई वीडियो अगर हम डालते हैं तो सबसे पहले वो आपके पास पहुंचे गाइस, पहुंचनी ही चाहिए क्योंकि आपको एग्जाम जो क्रैक करना है। तो गाइस वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है गाइस, वीडियो को यहाँ पे ख़त्म करते हैं। God bless you all.